नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल जिसका नाम है कहरेलू नुसके और घरके नुसके दोस्तों इस चैनल में आज मैं आप लोगे लिए जो चीज लेकर आया हूँ जो नुसका लेकर आया हूँ ये आसानी से बढने वाला नुस्का है जो कि हमारे सपेद हुए बालों को काला करने के काम आता है तथा हमारे बालों में जो डेंड़ब की आजकल समझता है देखा दोस्तों आजकल क्या होता है की दूसित वातावरण और बढ़ती पॉल्विशन की और पानी की गंदगी के कारण हमारे बाल का रंग सपेद होने लगता है और हमारे बालों में सपेद रंग जैकि सपेद बालों का बढ़ना अभी आइस्ता ही तोर से सुरू हो चुका है जो की काफी नुकसान दाया है का और इससे बाल गिरने का काम भी शुरू हो गया है दोस्तों ये नुस्का मैं बता रहा हूँ आप लोगों को ये पूरी की पूरी तरीके से आजमाया हुआ है घरे लू नुस्का है इसमें जो चीज़े उप्योग की जाने वाली है उसमें खोपरे का तेल ये आउले का छूरन कड़ी पत्ता जिससे आप कड़ी पत्ता बोलते हैं मीठा नीम भी बोला जाता है उसके बाद मेरे पास एक कड़ाई है दोस्तो इस नुस्के को बनाना बड़ा असान है आप क्या करें कि अपने घर पे एक बीकर लें उसके उपर आप अपनी कड़ाई को रखें कड़ाई में आप 100 ग्राम खोपरे का तेल डालें हाँ दोस्तो आप मेरी बात को ध्यान से सुनें यह आपने डाल दिया उसके बाद आप नीम का पता इसमें डाल दें जब इसमें आप डालेंगे और 10 मिट तक आप इसे घोड़ते रहेंगे तो इसका रंग जो है वो काला हो जाएगा पूरी तरीके से यह काले में परिवर्तित हो जाएगा इसके बाद आप इसमें थोड़ा आउले का चूरण डाल दें जो कि विटामिन D की हमारी विटामिन A और विटामिन D की भरपूरी हमारे बालों को करेगा और इसा करने से जो काला रंग आपका आएगा बना हुआ ये आपके सरीर के लिए आपके बालों के लिए बड़ा उप्योगी होगा इससे आपके सिर में होने वाली जैसे की डेंड़ब की समस्या खुजली ये इसे हर्बल ओजदी है जो कि आपको कोई side effect नहीं देगी और पूरी तरीके से इसका उप्योग करेंगे तो आपको जो सप पर बनाया सकता क्योंकि खोप्रा आपको किराने की दुकान से मिल जाएगा कड़ी पत्ता आपको बाजार में अवेलेबल हो जाएगा और आउले का चूरण आपको किराने की दुकान से मिल जाएगा तीनों चीज़ा आपको अवेलेबल हो जाएगी आसा करता हूं दोस्तो लगाओ तो लाइक करना ना भूलें धन्यवाद दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागते घरे लून उसके चैनल में